हेलो दोस्तों मैं आपका भाहिन अवाज देलवी एक बार पर स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल अवाज श्रफ देलवी पर आज मैं इस टोपिक को लेकर आया हूँ वो बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है और बहुत जादा नीडी है हम घर के अंदर अपनी cat के grooming कैसे करें अक्सर हमाँ पैट शॉप पर ले जाना पड़ता है grooming कराने के लिए तो grooming हम घर पर ही कर सकते हूँ और मैं बहुत easy way में आपको grooming बताऊंगा मैं कुछ भी professional नहीं लाऊंगा उसके अंदर घर की चीजों से घर के bathroom में घर के कैसे अपनी पैट की ग्रूमिंग करें तो इसी टॉपिक को लेकर चलते हैं सबसे पहले हमें करने वह हमें अपनी कैट के नेयल कट इसके नहीं को है। मगोर। नेयल कड़को दिक को बताओ वह आप में कशिद के लिम कैसे कर बाद देंगे। फिर उसके बाद हम उसके एर को क्लीन करेंगे तो यह सब चीजे प्रोसेस के साथ करेंगे तो सबसे पहले आए हम लोग अपनी केट के नेल को कट करतें तो यह हमारे घर की कैट है डोरा आज हम इसके नेल कट करेंगे सबसे पहले इसे नहलाने से पहले तो यह जो है हमारा ने नेल कटर है घर के लिए हम घर के नेल कटर से मेरे पास दूसरा नेल कटर भी है जो इनके लिए होता है कैट के लिए बट हम घर के नेल कटर से इनके नेल कट करें जिससे एजी रहे थोड़ा सा तो थोड़ा सा आप आई और गोर से देखिए कि किस तरीके से नेल को कट किया ज यह लोगी ही सबसेप hobby चीज ध्यान रहें दोस्तों यह जो नेल होते हैं हमें सिर्फ इसका टॉप को कट करना है हमें विलकुल नीचे नहीं जाना है क्योंक्त नीचे कर देंगे तो थोड़ा सा ब्लड निकल सकता बूर्से सब्सक्रaches dub को कट करेंगे तो दोस्तों आपने देखा मैंने किस तरीके से इसके नेल कट की है अब नेल कट वाला तो काम हो चुका है अब इसका टाइम आ गया बात का तो हम सीधा इसे अपने बात्रूम में लेके चलते हैं और फिर हम आपको बताएंगे कि आपको बात कैसे देनी है घर में सिंपल वे म में फिर इसके बाद एर क्लीन करेंगे फिर प्रोसेस के साथ बतातों दोस्तों हम उपने बात्रूम में जिसके आप देख रहे हैं और यह हमारी बाइंटी है इसके अंदर इमागे हमने पाने फुरा से गुंगुना कर लिए जिसे दोरा को दिकत ना और हमेशा जो भी आप अपनी पानी रिखिए ना जाद न दा पूर रहा जाए है तो सबसे पहली क्या करेंगे कि दोरा की बाडी को गीला करेंगे ठीक है अब फेस को शोगार पेस को एंड में साथ रहें कि अधर नॉर्मल सा मुझने आताम में पानी जाना है उसके अंदर अपना के जो डाल दे पास तो दो तीन तरीखे के वागर जो भी आप लाना चाहूं वह आपको डाल रहे हैं कि अपने केट का शेंपू इसमें पानी में भूलने में और फिर इसकी बोडी पे शेंपू डालना है कि अब आपको इसकी बोड़ी पर ये शेंपू लगाना है कि अबसे तो बहुत जारा चंचा लें मट को रिशुनिया नहा लेकिया रहे हैं कि अब तो जिसा देखा आपने के डोरा नहा चुकी है अब हम डोरा को टॉवल से क्लीन करेंगे दोस्तों कि पैट टॉवल आती यह घर की जो टॉवल होती है यह इतना अब्सॉप नहीं कर पाती है यह टॉवल है यह पेट्स के लिए होती है इसके अंदर गया हम इससे साफ तो हम क्या करेंगे पहले इस से साफ कर लेंगे अच्छा से डोरा को ताकि इसकी बॉडी के अंदर बिल्कुल पानी खतम हो जाए तो हम पहले साफ करेंगे और आपने देखा भी होगा वीडियो में मैंने बहुत जल्दी बनाई है ताकि आप भोर ना हो तो मैंने इसके फेस पे एक दम लास्ट में हलका सा पानी लगाया था शैम्पू वाला और वो भी मेंने जल्दी से दो दिया था तो मैं फेस पे जड़ा पानी लगाता नहीं हूं ज़्छाता तर बॉडी को कुलीण करने की उस ने रहता हूं तो यह हमने टावल से दोरा की बोडी को साफ कर रह तो दोस्तों देख सकते हैं आप हमारा जो काम था वो कंप्रीट हो चुका है मैंने इसस सुखा भी दिया और यह धर कई है तो यह 90% तक 99% तक dry हो चुपी थोड़ी सी रेली वो यह फुद भी चाट के साफ कर सकती है अपने आपको काफी सारा काम यह फुद भी अपने आपको क्लिन करने का करके तो अभी यह dry हो गई है पुरी तरीके से अब हम इसे comb करेंगे नॉर्मल कॉम जो करते हूं ताकि अगर इसके कोई मैट्स वगेर आउंगे तो वह इसली निकल लेंगे पहले गैप वाली साइड से करिए थोड़ा सा खूंग है तो दोस्टं हमारी डोरा तयार ओच्रों अब बारी है इसके एयर को क्लीन करने की जो लासि श्तेप है हमारा आईए मैं दिखाता हूं आपको कैसे कर आपको कृता है है पास यह ले सकते हैं आप और ना यह नहीं है तो आपका विर्वएक का आता है empiotic आप दोनों दोनों बेस्ट है तो आपको क्या करना है यह तो आपको cotton लगानी है सबसे पहले अपने किसी भी object में । आपकेची भी ले सकते हो जिसका मूँ चप्ता हो, या फिर आप यह भी ले सकते हो, जो भी आपको सहुलत लगे, तो सबसे पहले आपको इसके कान में, तर देखाओ, इसके कान में ये थोड़ा सा, ये डाल देना है, जो आप डाल देंगे, आपको थोड़ा सा दबाना यह उखरके, वो ऐसे ही इस कान में डाल देना है, देख रहूंगे आप कान काफी गंदे हो रहे हैं, जब डाल देना है, फिर उसके बाद इसके थोड़ी सी खुजली होगी, वो कोई दिक्कत की चीज नहीं है, आपको नॉर्मली इसके अंदर इसे कोटन को लगाना है, और यह एर बर्ड टाइप बन जाएगी, यह बर्ड बन गए एक तरीके से, अब दिखाओ, आपको क्या करना है, उक्तान में लगाकर यह पहले उपर-उपर से साफ करना है, ठीक है न? यह देखिए, यह बाहर से दिखने वाली कैट्स के इतने गंदे एर होते हैं, फिर उसके बाद थोड़ी से और कोटन लेनी है, फिर थोड़ा सा अंदर तक साफ करना है, यह देखिए, अक्सर परिशेंद के लगती साफ सुत्री हैं, मगर उनके अंदर बड़ा कीचड़ बारा होता है, तो दोस्तों देखा आपने, के अब बिल्कुल डॉरा नीट एंड क्लीन हो चुकी, अब थोड़ी बहुत रहे गी है, वो अपने आप साफ कर लेगी, यह प्रॉब्लम तो मत करिए, दूसरी चीज जब हम नहलाएंगे इसे तो जरूरी बात यह धियान रखिए, कि पानी थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा ठंडा ना बहुत ज़्यादा गरम, फिर जब हम इसे ड्राई कर लेंगे पूरी तरीके स तो पैट टॉबल से करिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा, घर की टॉबल से भी कर सकते हैं, फिर ड्रायर से इसे ड्राई कर दीजिए, फिर उसके बाद क्या करना है, हमें इनके एर क्लीन करने हैं, और एर क्लीन करते हैं एक चीज का खयार लखिए, कि जो आपके पास अब सब्जेक्ट होना वह बाहर से चप्टा जरूर हो, क्योंकि अगर नौकिला होगा तो कहीं कान में लग गया तो ब्लेड वगरा निकल जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा फोर्स से निकालना पड़ता है, ठीक है न, तो यह सब करने के लिए आपको बहुत गोर से वीडियो पड़ेगी, आप वीडियो को ध्यान से देखिए, जिस तरीके से मैंने नहलाया और नहलाते समय इसके चहरे को लास्ट में धोईए, पहले दोने की कोशिश मत करिए, क्योंकि वरना उससे परिशान हो जाएगी, ठीक है दोस्तों, तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस से लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मैं आपके लिए डेली वीडियो बना रहा हूं और कोशिश कर रहा हूं आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो दे सबूँ, तो थैंक्यो सो मच